हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with Kritika Saw. तो दीपिका मैडम जो है वो जो रिश्तों पर इतना ज्ञान देती है कि रिश्ते ऐसे होने चाहिए, वैसे होने चाहिए, सॉरी टू से वाला जो वीडियो उन्होंने बनाया था कि आप लोग ऐसे बोल रहे हो, पापा के बारे में वैसे बोल रहे हो, वो मेरे पापा हैं, मैं उन्हें अपने साथ रखूँगी, वो हमारे फादर हैं, मेरा उसके साथ में रिश्ता है, ये है, फलाना है, ढिमकाना है। तो मैडम ये सब जो आपने लेक्चर मारा था, बकवास किया था, तो आपने जो लेक्चर इतना लंबा चौड़ा जो रिश्तों के ऊपर, रिलेशनशिप के ऊपर दिया था, तो ये कहाँ गया? अभी आपने अपने इंटरव्यू में बोला है कि आपका रिलेशनशिप आपके मम्मी पापा के साथ में कॉर्डियल रहा है हमेशा से। मतलब सीरियसली सीरियसली आप ऐसा बोल रहे हो कि आपका रिलेशनशिप अपने मॉम एंड डैड के साथ में कॉर्डियल रहा है? किसी बच्चे का रिलेशन अपने मम्मी पापा के साथ में इस तरह से रहता है जैसे आप बता रहे हो? क्यों? क्योंकि वो लोग दोनों सेपरेट रहे हैं, एक ही घर पर रहने के बावजूद दोनों में बातचीत नहीं होता था, दोनों अलग-अलग रहते थे, दोनों अलग-अलग रहकर भी आपको बच्चे का प्यार देते थे, लेकिन साथ में नहीं रहते थे। इसीलिए मैडम आपको एक जॉइंट फैमिली चाहिए था, आपको एक खुशी वाला परिवार, हंसता खेलता सुखी परिवार, ऐसा परिवार चाहिए था। तो देख कर के आपके ब्लॉग को देख कर के तो ऐसा लगता नहीं कि आपका हंसता खेलता और सुखी परिवार है, है लेकिन आपके साथ नहीं है। आप जो बोलती हो कि मुझे अब मेरे रिलेशनशिप में, मुझे अपने रिश्ते में चाहिए था कि मेरे साथ मेरा एक सुखी परिवार हो, तो वैसा तो नहीं है। आपस में तो सब अपने अपने जगह पर सुखी है, लेकिन आपके साथ तो कोई नहीं है। आपका तो पूरा प्रेगनेंसी का ड्यूरेशन में मैडम जी आप तो अकेले ही फ्लैट में पड़ी हुई थी, सब तो नीचे थे, आपके साथ तो कोई नहीं था। पापा है तो वो तो खैर उनका तो तबीयत ही ख़राब रहता है, तो वो तो अपने रूम में ही रहते हैं। आपके साथ में तो नहीं ना था कि हाँ कुछ हुआ, कुछ प्रॉब्लम हुआ तो साथ में तुरंत अम्मी है, चाहे आपकी मम्मी जी है, चाहे आपकी ननद, खैर उसके तो शादी हो गई फिर भी मायके में ही पड़ी रहती है, वो अलग मैटर है। लेकिन हाँ कि कुछ सडनली अगर कुछ हुआ तो सबसे पहले आप क्या करोगी, कॉल करोगी, कॉल करके उनको बुलाओगी या फिर खुद नीचे जाओगी अगर जाने की हालत में रहोगी तो। प्रेगनेंसी के टाइम पे तो कब क्या हो जाए वो किसी को नहीं पता। अगर आपके साथ में सडनली कुछ हो जाता, कुछ वैसा सीरियस मैटर होता, तो आपके जनाब तो रहते नहीं हैं, वो तो वैसे भी शूट पे बिज़ी रहते हैं, उनका तो खैर हेक्टिक जो शेड्यूल है, ओ माय गॉड, उसमें तो वो इतना बिज़ी रहते हैं कि उनको तो समय नहीं मिलता। और इतना भरा पूरा परिवार आपका, सुखी परिवार, खुशी परिवार होने के बावजूद आप फ्लैट में अकेली पड़ी रहती हो, तो ये कहाँ से आपकी जो ख्वाहिश थी कि सुखी परिवार और पूरा भरा पूरा परिवार मेरे साथ में रहे, मेरा मेरा वैसा परिवार हो, वो ख्वाहिश तो आपकी पूरी हुई नहीं मैडम जी। फिर भी आपने लंबा चौड़ा लेक्चर मारा कि हाँ मेरा सुखी परिवार होना चाहिए और परिवार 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 कर कर के जो लंबा एकदम भाषण दिया था, तो परिवार का मतलब आपको पता है? आपने ये भी कहा कि क्या बोलता है, Shoaib की बहुत अच्छी क्वालिटी है कि वो सही जगह पर, सही समय पर ना बोलना सीख गए हैं। उन्हें ये चीज़ आता है कि कैसे सामने वाले को ना बोला जाता है। तो कोई भी इतना बड़ा बेवकूफ़ नहीं है, सबको समझ में आया होगा कि जनाब की ये जो ना बोलने वाली बातें आप बता रही हो, ये तभी की होगी जब आपने उनसे कहा होगा कि मेरे फ्लैट में तुम्हारी फैमिली नहीं रहेगी। तो तुम उनसे ना कह दो कि ना आप अलग से रेंट लेकर के फ्लैट में रहो और जो मेरा फ्लैट है उसमें मैं और मेरी जनाब अकेले रहेंगे, यही है मेरा परिवार। मेरा परिवार मतलब मैं और मेरे जनाब, बाद बाकी दुनिया जहान जाए भाड़ में, इन लॉज जाए भाड़ में, वो तो भाषण देने के समय में मैं बक देती हूँ, परिवार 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 करके बक देती हूँ, लेकिन मुझे परिवार से मतलब नहीं है। मतलब आप जो इतना मैडम झूठ बोलते रहते हो, इतना नेगेटिविटी फैलाते रहते हो, मतलब इतना फालतू का हरकत, सामने वाले को इतना रॉन्ग मैसेज पहुंचाना, ये कहाँ से सीखा आपने, मुझे तो समझ में नहीं आता।
आप।
आप तो बोलते हो कि मेरे हर फेस में, हर एक सिचुएशन में, हर एक जर्नी में ब्लैक पैचेस भरे हुए हैं, तो वही सबसे आपने ये सब सीखा। ब्लैक पैचेस को झेलते झेलते आपका दिमाग में मतलब इतना कुछ चलता भी रहता था कि कैसे कैसे आगे क्या करना है, कैसे फ्यूचर मुझे अपना सिक्योर करना है, कैसे ऐसे इंसान को फंसाना है कि जो कि एकदम रईस रहे और सिर्फ मेरे इशारे पर नाचे। गजब है मतलब मैडम, आप तो एकदम, आपसे तो सबको सही में ट्रेनिंग लेनी चाहिए। उसके बाद में आप अपने आप को क्लैरिफाई भी करती हो कि मैं ऐसी हूँ, नो फिल्टर हूँ, हमारा अनकंडीशनल लव है, जिन्हें जो सोचना है वो सोचे, जो बोलना है बोले, जैसा कि मेरे जनाब कहते हैं कि बात उसी की होती है जिसमें कोई बात होती है। तो आपकी बातें नहीं हो रही है, आपकी बुराइयाँ हो रही हैं, आपकी हरकतों को सामने लाया जा रहा है, आपके घटियापन को लोगों के सामने लाया जा रहा है कि आप किस घटिया कैरेक्टर की हो और आप कैसी हो। आपके बारे में कुछ अच्छी बातें नहीं हो रही है कि हाँ दीपिका तो बहुत अच्छी है, ऐसी है, वैसी है, ये है, वो है। ये सारी बातें आपके वही फ़ैन करते हैं जिनको आपने ख़रीद कर रखा हुआ है, जिन्हें आप पैसे देते हो कि मुझे फॉलो करो, मेरे इंस्टाग्राम रील्स पर, मेरे यूट्यूब पर, मेरे व्लॉग्स को देखो, जिसके बदले में आप उन्हें पे करते हो। तो आपके ये जो पेमेंट वाले जो फॉलोअर्स हैं ना, गिने चुने, वही लोग आपके बारे में एक दो बात अच्छे बोलते हैं। बात बाकी जिसे सही में समझ में आता है कि आप क्या हो, वो आपके बारे में बात नहीं करता, आपकी बुराई करता, आपकी असलियत दुनिया के सामने लाता है कि आप क्या हो। तो ये अपने दिमाग से निकाल दो और अपने आप को इतना वैल्यू देना छोड़ दो कि बात उसी की होती है जिसमें कोई बात होती है। तुम्हारे अंदर कोई बात नहीं है, कोई का कोई बात नहीं है तुम्हारे अंदर, सिर्फ वाहियात हरकत है और कोई बात नहीं है। और अगर अपनी वाहियात हरकतों की वजह से भी तुम अगर कुछ सीखना चाहती हो तो उससे भी कुछ सीख ले लो, वरना अगर आगे ऐसे ही चलता रहा तो तुम्हारा क्या फ्यूचर तो खैर रियली में द केरला केरला स्टोरी वाला ही कहानी हो जाएगा मैडम, वही हो जाएगा तुम्हारे साथ में। बाद बाकी तुम अपना देख लो, तुम्हें जो समझ में आता है। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही साथ चैनल पर बने रहे और इब्राहिम फैमिली से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। अपना ध्यान रखें। Have a nice.